हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? 8 सितंबर को GACA ने एक सर्कुलर रिलीज़ करा था, जिसमें उन्होंने ये बताया था कि तीन कंट्रीज़ UAE, South Africa और Argentina, इन तीन कंट्री के जो Suspension है वो हटा दिए जाएंगे आठ तारीख सुबह ग्यारह बजे से। उसी सर्कुलर में एक लाइन लिखा हुआ था कि जो सऊदी के सिटीज़न है वो इन तीन कंट्रीज़ में जा सकते हैं। इससे थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट हुआ है, कई लोग कंफ्यूज थे कि सऊदी सिटीज़न ही जा सकते हैं इस कंट्री में या फिर बाकी लोग भी आ या जा सकते हैं। ओके, आज के इस वीडियो में वही कन्फ्यूज़न के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप वो सर्कुलर को देखेंगे GACA का, तो उसके रेफरेंस में उन्होंने दो सर्कुलर का डिटेल लिखा है। पुराने दो सर्कुलर है, एक सर्कुलर है ट्वेंटी सेकेंड सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी का और दूसरा है नाइन्थ जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन का। जो ट्वेंटी सेकेंड सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी का सर्कुलर है वो आपके स्क्रीन में देख लीजिए। उसमें उन्होंने बताया था कि इंडिया, ब्राज़ील और Argentina के जो ट्रैवलर्स हैं वो saudi arabia में इंटर नहीं कर सकते या फिर जो भी इन कंट्रीज से ट्रांजिट करे हैं पिछले चौदह दिनों में वो इंटर नहीं कर सकते। तो ये था बाईस सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी का सर्कुलर। तो ये सर्कुलर का रेफरेंस इन्होंने क्यों लिखा है इस पर? क्योंकि जो Argentina है उसका Suspension हटा दिया गया है, तो वो सर्कुलर वैलिड नहीं रहेगा, इसलिए उन्होंने ये सर्कुलर का रेफरेंस उस पर लिखा है। अब बात करते हैं दूसरा रेफरेंस का। दूसरा जो सर्कुलर है वो नाइन्थ जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन का है। उसमें उन्होंने ये बताया था कि चार कंट्रीज़ को सस्पेंड कर दिए जाएंगे, जिसमें था UAE, Ethiopia, Vietnam और अफगानिस्तान। ओके, लेकिन आठ तारीख के सर्कुलर में उन्होंने UAE का Suspension हटा दिया है, तो उसका रेफरेंस भी उन्होंने वहाँ पे लिखा हुआ है। तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, इंडिया से saudi arabia via Dubai आप जा सकते हैं, सऊदी से दुबई जा सकते हैं, दुबई से सऊदी आ सकते हैं। ये बहुत ही क्लियर है। ओके, जो भी सर्कुलर के बारे में मैंने बताया है उसका जो कॉपी है मैं अपने वीडियो में शेयर कर दूंगा, आप देख लीजिएगा, और कोशिश करूंगा लिंक भी आपको दे दूं ताकि आप पढ़ लीजिए। ओके, और वाया दुबई आने के लिए मैंने सारे वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर कर लिए हैं, डिटेल शेयर कर दिया है, बजट के बारे में बता दिया है, आप देख लीजिए, अपना प्लान कीजिए और आ जाइए आराम से। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.